आप अगर घर पे बैट के पैसा कमाना चाहते हो, आप मेरी रिस्क पे, मैं कहता हूँ आपको इंटरनेट बस एक बात ध्यान रखना, हर चीज का ओपयोग positively और negatively हो सकता है, वो आप पे depend करता है साहब, मोबाइल सब के पास होता है, कोई मोबाइल पे गलत चीजे देख रहा ह मैं वो चीजे देखता हूँ जो मुझे मेरे दिमाग को भढ़ाए, मैं कभी अपना समय बरबाद नहीं करता हूँ, मोबाइल मैं आपको बताता हूँ, सुबह उड़ता हूँ, शुबह से शाम तक मेरे हाथ मोबाइल रहता है, लेकिन वो मोबाइल मैं हमेशा positive चीजों के इस्तमाल करता हूँ, learn, how to learn, how to develop your skill, कभी समय बरबाद नहीं करता हूँ, साहब, इसलिए technology कई लोगों के लिए बरदान है, और कई लोगों के लिए भिशाम है, साहब वो आपे डिपेंड करता है कि आप उस मोबाइल का use कैसे करना चाहते है, कई लोगों को सरिफ एकी बात समझ में आती है, लड़की बटालू, लड़का बटालू, या फिर मेरा कोई यो friendship हो जाए, किसी से रचाट करलू, किसी से बात करलू, साहब मैंने इस चीज सोची ही नहीं, जिंदगी में एक ही बात समझी, पैसा है, तो इंसान सुरक्षिता और इसको आप नकार नहीं सकत सच बोलिए, क्या इसे आप नकार सकते हैं, नहीं नकार सकते हैं, यह जूट बोलते हैं, आज लोग पैसे वालों की सुनते हैं, और जिनके पास पैसा है, वो सालसाई गलत भी बोल रहा है, तो भी लोग सुनते हैं, क्या सच नहीं है, इसलिए क्या, उनको और एक और बात आप उनसे फिर नफरत मत करिए कि पैसा वाला है, पैसा वाला हम गरीब है, रुकिये साहब, उनकी इज़त करिए, उन्होंने पैसा कमाया है, जैसे भी मिला और आपको वहां तक पहुंचने हैं, क्योंकि आप इज़त करोगे, और आप ये thought process रखोगे, वाह, पैसा कमाता है, मैं भी एक दिन पैसा कमाऊंगा, साहब आप पैसा कमा जाओगे,